इस्रेली सेना ने डंके की चोट पर कह दिया है कि जैसे ही सीसफार खत्म होगा वो गाजा पट्टी और विस्ट बैंक में दस गुना तेजी से अमला करेगा लेकिन इतनी बड़ी धंकी देने के बाद नेतनियाहू को फोरण एसास हुआ है कि उसने बहुत भारी गलती कर दी है और इस गलती का फायदा इरान उठा सकता है इसरेल को मिटा देंगे हमास और इरान चार दिन का सीस फायर क्या इसरेल पर भारी पढ़ रहा है दुनिया भर के वार एक्सपोर्ट्स का साफ कहना है कि चार दिन के सीस फायर में हमास को जबरदस्थ हमले करने के लिए फिर से ऑक्सिजन मिल गई है खबरें तो यहां तका रही है कि रूस के वेगनर ब्रुप के कमांडर और लड़ा के भारी हथियारों के साथ हमास के कमांड सेंटर में पहुँच चुके है जबकि चीन ने इस दोरान हमास की सुरंगों में ऐसे खुफिया नेटवाक बना दिये हैं जो इस्रैली टैंकों और पैदल सेना के लिए काल साबित होंगे जबकि दूसरी तरफ हीरान ने हमास को नई तरह की सैकडों में साइलें, लंबी दूरी के रॉकेर और भारी हथियारों की एक बहुत बड़ी खेप गाजा पहुचाती है दावा तो यहां तक किया गया है कि हीरान ने अरब और मुस्लिम देशों को साफ साफ कह दिया है इस वक्त इसरेल के डिर लाग सैने को राट सो टैंक घाजा पट्टे वेस्ट बैंक में मौजूद है खबरें तो यहां तका रही है कि इसरेल ने सीजफायर पूरा होने से पहले ही हमास के ओपर जबरदस्थ हमले शुरू कर दिये है ताकि हमास साथ अक्टूबर जैसा हमला इसरेल पर ना कर सके जबकि दूसरी तरफ हमास, हेजबुला और हूथी मिलकर इसरेल पर हमले कर रहे है जो साफ साफ संकेत हैं कि ना तो हमास हार रहा है और ना ही हेजबुल्ला और हूथी के लड़ाके इसरेल पर हमला करने से हिचक रहे हैं क्योंकि इरान इस स्वक्त गाजा युद्ध का बॉस बन चुका है यही वज़े है कि इसरेल के प्रधान मंत्री बेनमिन नीतन्याहु ने एक ऐसा बयान दे दिया है जो इसरेल के वजूद से जोड़ गया है इसरेल के हार पर नीतन्याहु का कबूल नामा इस्रेली प्रधानमंत्री बेनमीन नेतन्याहु ने गाजा युद्ध को लेकर इस्रेली मीडिया में बड़ा लेक लिखा है नेतन्याहु ने गाजा युद्ध पर लिखा है कि एरान की शैतानी धोरी बन चुका है हमास नेतन याहू ने दुनिया को जेतावनी थी कि अगर हमास इरान युद जीत गए तो अकला नंबर बाकी देशों का होगा बेनमीन नेतन याहू ने ये भी लिखा है कि हमास ने 7 अक्टूबर को जिस तरह आतंत मचाया वो हमें दिखाता है कि अच्छा भविश्य तभी संभाव जब सब ये दुनिया इन जंगलियों के खिलाफ लड़ेगी नेतन याहू ने अलर्ट करते हुए ये भी लिखा है कि कुछ लोगों को लगता है कि हम आराम से अपनी जिंदगी में रहेंगे और बुराई खत्म हो जाएगी तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है घाजा में अब तक 15,000 के करीब लोग मारे जा चुके हैं इस्रेली सेना और इस्रेली सरकार दोनों ही इस स्वक्त भयंकर प्रेशर में है एक तरफ हमास का पूरी तरह से खत्मा करने का दबाव इस्रेल की 3 लाख की सेना पर है तो वहीं दूसरी तरफ इस्रेल की नेतन्याहु सरकार पर अंतराश्रिय दबाव बढ़ता जा रहा है कि वो अपने हमले बंद करे जंग को रोके लेकिन इधर जंग को अंजाम तक पहुचाने का जुनून इस्रेल पर बहुत भारी पड़ रहा है जबकि दूसरी तरफ इरान के सुप्रीम लीडर अली खामदेई ने इस्रेल को धम की देती है कि इरान घाजा में गिराए गए इस्रेल के एक एक बं और लाशों का पूरा हिसाब इस्रेल से लेगा और इस्रेल को घाजा में खून खराबे की कीमत चुकानी पड़ेगी देखे इरान के सुप्रीम लीडर ने क्या कहा है इरानी सर्वोचनेता अली खामनेई ने एक्सपर एक पोस्ट में इस्रेल को घाजा युद्ध पर चितावनी दी है अली खामनेई ने लिखा है कि घाजा पट्टी में आईडियेफ के हमले पर तगड़ा जवाब जरूर में लेगा खामनेई ने लिखा है कि घाजा में इसरेल की भीशर बंबारी उस करारी हार के भरबाई नहीं कर पाएगी जिस करारी हार का सामना इसरेल को 7 अक्टूबर को करना पड़ा था इरानी सरवोच नेधा अली खामनेई ने दावे के साथ लिखा है कि इस्रेल अमेरिका के समर्थन के बिना कुछ भी नहीं है और कुछी दिनों में इस्रेल चुप होने को मजबूर हो जाएगा इस्रेल की हारबर नेतन याहू का कबूल नाम अगर हम आकणों के हिसाब से देखें तो इस्रेल ने उत्री घाजा से 11 लाक लोगों को जबरन दक्षणी घाजा की तरफ भागने को मजबूर कर दिया है जब कि उत्री घाजा में मौजूद 35 में से 25 अस्पता इस्रेली हमले में तबाह हो चुके है वहीं 44,000 के करीब उत्री घाजा की इमार्थों को इस्रेल ने मिसाइल और बम धमाकों से उड़ा दिया है जब कि सबादो लाक के करीब इमार्थें अब रहने लायक नहीं बची है लगभग 10,000 हमास लड़ाके अब तक इस्रेली सेना मारने का दावा कर चुके है लेकिन जबरदस्त प्रिशब में चार दिन का सीज फायर इस्रेल की देड़ महीने की रहनक और जीत पर पानी फिर रही है इसलिए इस्रेली सेना के टॉप कमांडरों ने कहना शुरू कर दिया है कि सीज फायर के दौरान इस्रेली सेना भीशन हमले की जबरदस्त तयारियां कर रही है इस्रेली सेना के प्रवक्ता रियर एद्मिरल डैनियल हगारी ने साफ साफ कहा कि हमशी जबार में हमास बर भी शर्हम लेके तल्यारी मज्योबे. इस्राइल को मिठादेंगे. हमास और इरान. बमालच यमाफूगा, चाल ये शलीम अपारखोत वेता हैर्खोत तामुखनות लशलब हमलख़ा अबाईन. कुछות सहाल, मुछנים וद्रूखים בכל הזירות המדיניות שלנו ברורה נפעל כנגד כל איום למדינת ישראל के नाम से मशूख याया सिन्वार उठाना चाहता है इसरैल के एक अखबार के दावे के मताबि इसरैल की रक्षा विभार के अधिकारियों को लगता है कि घाजा में हमास का चीफ याया सिन्वार दक्षणी घाजा पट्टी में मानवी असंकट का फायदा उठाने की कोशिश में है इस रणनीती के तहट खान योनस का लादेन कहा जाने वाला याया सिन्वार इसरैली रक्षावनों पर इतना अंतराश्य दबाव डालना चाहता है कि आगे अपने अभियान को देज ना कर सके खान योनस ही सिन्वार का मुक्ष कमांड सेंटर है माना जा रहा है कि दबाव में इसरैली सीना अपिक्षा कृत सीमित ऑपरेशन के लिए तयार हो सकती है जिससे हमास को कोई खास मुक्सान नहीं होगा इसरैली अपसरों का मानना है कि सिन्वार युद्ध विराम के बाद जमीनी अभियानों को भिर से शुरू करने में देरी कराने की योजना बनाने में जोर शोर से जुटा है आप कुछ पॉइंट से समझ लीजिए हमास का लादें या या सिन्वार उत्तरी गाजा के बज़ा है दक्षनी गाजा को बचाने पर अब क्यों जोर दे रहा है सीज़ फायर की वज़े से खान योनुस या राफा को निशाना बनाने की बचा है इस्रेली सेना नोसे राथ अल बुरायज और दीर अल बलाह जैसे इलाफों पर ही सीमित हमले करपा रही है इस्रेली सेना दक्षनी गाजा के गैर मानली अक्षित्रों में सीमित अभियान चलाने को मजबूर हो रही है इसका नुकसा आईडिय फ को ये हुरा है कि हमास इस्रेल के भीशन हमलों से बच रहा है और हमास का लादे याया सिन्पार एक बख्धिर से दक्षनी गाजा में हमास की सैन्ने टाकत को मजबूत करने में जुटा है इस राइल को निटा देगे हमास और इराग मार्ग का एन आमॉत का दो उन्हाए लाक्सा ओ को अता में ठाक्सा ग्सा जान क्रोदाओर। बख्भ एकुट से लाइलिए लुटार का इस ठाक्षर नहान है नखूद मारकत तख्कीक अल्हुलूमी वलामली फिलस्तीनी या फिर किसी बखतर बंद वाहन के अंदर हमास के लड़ाकों से जंग कर रही है। हमास के इस खुफिया युद्ध में इस्रैली सेना के एक पसीने छोड़ा दिने हैं। चार दिन के सीजफ फायर के बाद जब दोबारा से इस्रैली सेना घाजा शहर और उत्तरी घाजा के बेहत अंदरोनी हिस्सों पर हमला करेगी। तो उस वक्त हमास और ज्यादा खातर हमले इस्रैली सेना पर जरूर करेगा। लगन इस्राइली सेना इबीदा बकर रही है, वसी जवायर किबा, हमास कहात मापूरी तरसे होजा. लगन प्रियुट बकर बकर रही है, वसी जवायर किबा, हमास कहात मापूरी तरसे होजा करें हमास कि इस दावे में दम नजर आता है, क्योंकि इस्राइली सेना का दावा है, कि पचले 10 गंटे की बीशन जन्ग में, हमास के दर्जनों लडा के बारे गए है, आईडियफ के मुक्ष पैदल सेना एकायों में से एक है नाखल प्रिगट के सैनिकों ने उत्तरी घाजा के पश्चिम में जबालिया पर भीशन हमला किया जबालिया में आउट पोस्ट 17 पर आईडियफ में हमास लड़ाकों को मारतर कपचा कर दिया है